dictation स्टार्ट होगा पांच सेकंड बाद। स्टार्ट। देश में एक तरफ हवाई अड्डों की संख्या बढ़ रही है तो दूसरी तरफ हवाई अड्डों पर यात्रियों की सुरक्षा के मामले में गंभीर लापरवाही की घटनाएं सामने आ रही हैं। विराम। दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट के टर्मिनल वन पर छत का ऊपरी हिस्सा गिरने का हादसा सचमुच चिंतित करने वाला है। विराम। सरकार ने हादसे में मरने वाले के परिजनों और घायलों को मुआवजे का ऐलान किया है। विराम। सवाल यह है कि क्या मुआवजा कोमा इस हादसे से प्रभावित परिवारों की मुसीबत को कम कर पाएगा प्रश्नवाचक। हादसा कोमा जांच के आदेश और मुआवजा कोमा हर ऐसी घटनाओं में यह रटा रटाया सरकारी सिस्टम है। विराम। पर इसे हवाई अड्डों के रखरखाव में बरती गई आपराधिक लापरवाही ही कहा जाएगा। पैरा। देश के सिरमौर कहे जाने वाले दिल्ली एयरपोर्ट पर बरसात के बीच इस हादसे में एक जने की जान चली गई और कुछ लोग घायल हो गए। विराम। हादसे की चपेट में कई गाड़ियां भी आ गई। विराम। यह एयरपोर्ट देश का सबसे व्यस्त एयरपोर्ट है और यहाँ दुनिया के विभिन्न हिस्सों से यात्री आते जाते हैं। विराम। इस हाद इस तरह का हादसा यह इंगित करता है कि एयरपोर्ट से जुड़ी इमारतों के रखरखाव पर समुचित ध्यान नहीं दिया जा रहा। विराम। यह तो तब है जब पिछले एक दशक में एयरपोर्ट की दुगनी संख्या होने को लेकर सरकार खुद की पीठ थपथपाने में लगी है। विराम। यात्रियों की सुविधाओं और सुरक्षा को लेकर सवाल उठने लगे तो इस उत्साह का कोई मतलब नहीं है। विराम। एक तथ्य यह भी है कि तमाम प्रयासों के बावजूद श्रेष्ठ 100 हवाई अड्डों की वैश्विक सूची में दिल्ली समेत हमारे सिर्फ पांच एयरपोर्ट ही जगह बना पाए हैं। विराम। इनमें भी शीर्ष बीस में एक भी नहीं है। विराम। देश के सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डे पर ही यात्री सुरक्षित नहीं है कॉमा तो दूसरे हवाई अड्डों की बात करना बेमानी लगता है। विराम। इसलिए एक दिन पहले ही जबलपुर के डुमना एयरपोर्ट पर हुआ बड़ा हादसा भी चौंकाता नहीं है। विराम।
दिल्ली के आईजीआई एयरपोर्ट से प्रतिदिन करीब 1200 विमानों की आवाजाही होती है विराम। जाहिर है यहाँ मामूली लापरवाही भी बड़े हादसे को जन्म दे सकती है विराम। इस हादसे को लेकर भारी बरसात और पुराने निर्माण को दोष देने को लीपापोती ही कहा जाएगा विराम। ऐसे स्थानों पर हर मौसम को ध्यान में रखकर निर्माण होते हैं विराम। यहाँ तक पुराने निर्माण की बात है तो उसका भी रखरखाव होना चाहिए और यदि वह स्थान आवागमन के लिए खतरनाक होता है कॉमा तो वहां आवाजाही रोककर पुनर्निर्माण भी किया जा सकता है पैरा। इस हादसे को लेकर सियासी बयानबाजी और आरोप प्रत्यारोप भी शुरू हो गए हैं विराम। जबकि इस सवाल पर फोकस किया जाना चाहिए एयरपोर्ट से जुड़ा जो हिस्सा हादसे की वजह बना क्या उसका समय समय पर रखरखाव किया जा रहा था प्रश्नवाचक। जांच में रखरखाव के नाम पर खानापूर्ति सामने आए तो संबंधित अधिकारियों और एजेंसी के खिलाफ आपराधिक लापरवाही का मामला दर्ज किया जाना चाहिए विराम। जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के साथ ही यात्रियों की सुरक्षित आवाजाही भी सुनिश्चित होनी चाहिए पैरा। जब किसी व्यक्ति को सुस्त देखा जाता है कॉमा तो इसका सीधा अर्थ यही लगाया जाता है कि शायद उसकी तबीयत ठीक नहीं है या फिर वह आलसी है विराम। मगर यह इसलिए भी संभव है कि उसकी सक्रियता में कई वजहों से कमी आ रही हो और उसका कारण कोई शारीरिक बीमारी नहीं हो विराम। हालांकि बीमारी की वजह से अगर सक्रियता में कमी आती है तो यह भी सही है कि सक्रियता में कमी से शरीर में बीमारी घर बनाती है विराम। विडंबना यह है कि उक्त वक्त के साथ विस्तृत होते दायरे के बीच ज्यादातर लोगों की व्यस्तता तो बढ़ी है कॉमा मगर उनकी शारीरिक सक्रियता में तेजी से कमी आई है विराम।
The Lancet Global Health journal में प्रकाशित एक अध्ययन में यह उजागर हुआ है कि सन 2022 में भारत की सत्तावन फीसद महिलाएं शारीरिक रूप से पर्याप्त सक्रिय नहीं थी कॉमा जबकि पुरुषों में यह दर बयालीस फीसद थी। विराम। अध्ययन में यह अनुमान लगाया गया है कि अगर मौजूदा परिपाटी जारी रही तो 2030 तक भारत में अपर्याप्त शारीरिक सक्रियता वाले वयस्कों की संख्या बढ़कर 60 फीसद तक पहुंच जाएगी। पैरा। अंदाजा लगाया जा सकता है कि किसी देश की 60 फीसद आबादी अगर शारीरिक रूप से पर्याप्त सक्रिय नहीं रहे तो आने वाले वक्त में वहां आर्थिक कोमा सामाजिक और राजनीतिक रूप से कैसी तस्वीर बनेगी। विराम। आमतौर पर अधिक आबादी वाले देशों में रोजी रोटी का मसला इस तरह जटिल होता है कि ज्यादातर लोगों को जीवन चलाने के लिए शारीरिक रूप से जरूरत से ज्यादा सक्रिय रहना पड़ता है। विराम। सवाल है कि आखिर भारत में ऐसे हालात कैसे पैदा हो रहे हैं कि यहाँ इतनी बड़ी तादाद में लोग सुस्त होते जा रहे हैं। पैरा। विचित्र यह भी है कि लोगों की व्यस्तता में एक अजीब किस्म की बढ़ोतरी हुई है। विराम। ऐसे तमाम लोग हैं कोमा जिनका आधे घंटे का कोई काम टलता रहता है कोमा मगर रोजाना वे पांच या सात घंटे या इससे ज्यादा समय अपने स्मार्टफोन या अन्य तकनीकी संसाधनों पर कोमा सोशल मीडिया या अन्य आभासी मंचों पर बर्बाद करते हैं। विराम। महामारी के दौरान घर से काम करने की व्यवस्था जब चलन में आई थी कोमा उसने भी लोगों के ज्यादा शिथिल होने में भूमिका निभाई। विराम। शारीरिक सक्रियता में कमी की वजहों और नतीजों पर अगर गौर नहीं किया गया तो इन सब का समुच्चय आखिर व्यक्ति को विचार से कमजोर करेगा कॉमा शरीर को बीमार बनाएगा। समाप्त। दोस्तों, इस dictation का pdf फाइल अपने Telegram channel study with HP Swami पर डाल रखा है।